हेलो फ्रेंज वेलकम बेग टू मैं चैनल कैसर क्रियेशन आज वापिस मैं आपके लिए एक नए वीडियो लेके आई हूँ और आज का वीडियो चालू करूँ उससे पहले फ्रेंज आप मेरे चैनल वे फर्स टाइम विजिट कर रहें तो मेरे चैनल को लाइक, सेर और सब्स यसे शॉपिंग बेग ऐसे बनाते वो सिखाने वाली हूँ और ये शॉपिंग बेग जो मैं बनाऊंगी उसमें ना लाइनिंग लगेगी ना फों सीट ना रबबर सीट, विथावड ऐसे ही मैं इतने अच्छे से आपको बनाके दिखाने वाली हूँ ना जीप लगेगी, तो आप लोग अच्छे से और without एक भी पैसा खर्च किये बिना सिखना चाहते हो तो लाश्ट तक मेरे साथ बने लिए तो फ्रेंज देखो ये पूर्ती थी तो कूर्ती का जो बोटम पाट था उसमें से मैंने 29 by 18 के एक पीस मैंने कट कर लिया और ये बचा हुआ मैंने पर रख दिया तो इस पीस में मैंने राइस बेग का यूज किया है अंदर लाइनिंग नहीं लगा है राइस बेग और कुर्ती का जो बोटम से मैंने पीस निकाला था उसको दोनों को आटेस कर दिया है और उसका मेजरमेंट है 18 by 29 18 by 29 का ये वाला पीस है पूरा इस पीस मे हमें हमें और 20 इंजिस के ऐसे 2020 के मैंने टू हैंडल बनाए तो सबसे पहले हम इसका सेंटर निकालेंगे यहां से और दोनों साइड अपने हिसाब से दो हैंडल को दोनों साइड हमें अटेस करने को उससे पहले हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है ये जो 29 by 18 का पीस है उसक से हमें सिलाई दोनों साइड लगा देनी तो फ्रेंज देखो जो 29 वाली लेंथ वाली साइड थी वो दोनों साइड पे मैंने इस तरह से दोनों साइड को फोल करके सिलाई लगा दिये अब हमें यहीं साइड का सेंटर निकालना है तो इस तरह से ये सेंटर है और सेंटर से दोनों साइड 3-3 इंच पे 3 इंच पे यहाँ पे जगा छोड़ते हुए हमें इस तरह से अंदर की साइड से येसे हैंडल लगाने है सेंटर से 3-3 इंच की गेप छोड़ते हुए दोनों साइड हमें हैंडल अंदर की साइड से अटेज करने है तो फ्रेंज देखो ये मैंने दोनों साइड इसके हैंडल को अटेज कर दिया अब हमें इसके सेंटर से एसे फोल्ड करना है उल्टाई और दोनों साइड में सिलाई लगा दिया पकी सिलाई हमें दोनों साइड पेट कर दिया तो फ्रेंज देखो ये दोनों साइड मैंने पेट कर दी और अब हमें इसका अच्छे से बेज बनाना है बेज बनाने के लिए यहाँ पे हमें 2.5 बाई 2.5 का एक स्क्वेर कट कर देना है तो ये सिलाई से आगे हमें 2.5 लेना है तो इस तरह से और ऐसे हमें 2.5 लेके ऐसे हमें कट कर देना है तो ये दोनों साइड हमें ऐसे 2.5 के कट करने हैं और फिर उसको सिलाई लगा है प्रेंस देखू, यहां से मैंने इसरे निकल दिया 2.5 और पीस मेंने कट कर दिया। अब हमें इसरे बेस बनाने के लिए इस थरसे तखरना हैं और यहां से एंसे सिलाई लगा लेनी हैं। दोनों साइट सेम्त हुआ से मैंसे ही हमें करना है। तो फ्रेंस देखों, यहां पे मैंने सिलाई लगा के इसे कवर कर दिया, बहुँ से अल्पी करेंगे तुटका अच्छे से बेज बन के लिटर कर दिया, तो फजी हमारा इत्रम वाइन बेज बन गया इसमें, आप छोटा बड़ा इसमें, बेज भी छोटा बड़ा बना सकते हो, टू बै टू भी ले सकते हो, उससे बिच कम ज्यादा भी आप कर सकते हो, यह देखों, इतना सामान हम इसमें लेके, आ सकते हैं, बहुत बड़ा बनाएं, सब्जी लेने जाएं तो भी यूज कर सकते हैं, ग्रोसरी लेने में भी इसका हम यूज कर सकते हैं, तो यह एकदम विदावड जीप, विदावड लाइनिंग, विदावड फॉम सीट के, मैंने इतना बड़ा सा, इसका बेज देखों लिखमा बढ़ा और ये भी हमारी पूरानी कुर्थी का यूज़ करके मैंने यह बना यह आगे अपको एकड़म इजी-वे proto ये बताया है और ऑजीप लगाने की आगा Repeat मुद, सिंपल वे मैं, मै दो हम ले मैंने यह बताया है वोरिफरेश भ आम पहाह云ँ पर ही बिना पैसा खर्च किये बेग बना के शोपिंग करने जा सकते हैं ग्रोसरी लेने या सबजी के लिए इसका ये वाले बेग काम यूज कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये आईडिया कैसा लगा कोमेट करके जरूर बताना और आगे भी मैं ऐसे ही वीडियो लेके आऊंगी तब तक के लिए थैंक यू फोर वाचिंग वीडियो धन्यवाद बाई बाई